दोस्तों, बिहार का एक लड़का सऊदी अरब काम करने के लिए जाता है। वहां जाने के बाद वो लड़का शेख के घर में ड्राइविंग का काम करने लगता है। दोस्तों, जिस शेख के घर में वो लड़का ड्राइविंग का काम करता था, दरअसल उस शेख की बीवी देखने में बेहद खूबसूरत थी और वो लड़का जब पहली बार शेख की बीवी को देखता है तो बस देखता ही रह जाता है। उसी दिन से उस लड़के की नीयत खराब हो जाती है शेख के बीवी के प्रति। दोस्तों, इसी तरह से वक्त गुजरता है। अब एक दिन शेख चला जाता है बाहर किसी काम से और उस रात शेख घर में नहीं आता है। दोस्तों, उस दिन का मौका देखकर वो लड़का चला जाता है शेख की बीवी के कमरे में और फिर उसके साथ ऐसा संबंध बनाता है कि शेख की बीवी प्रेग्नेंट हो जाती है। दोस्तों, जब शेख को यह बात पता चलता है उसके बाद क्या होता है, उस लड़की के साथ क्या करता है, आइए जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, मेरा नाम है तबस्सुम खातून और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, यह कहानी मैंने सरस सलील मैगजीन से ली है। दरअसल कहानी की शुरुआत होती है बिहार से। बिहार में एक राजू नाम का लड़का रहा करता था। उसके परिवार में उसके माता-पिता के अलावा उस लड़के की एक छोटी बहन भी थी। परिवार में सब चीज ठीक चल रहा था। दोस्तों, जो राजू का पिता था वो मजदूरी किया करता था और मजदूरी करके ही अपने परिवार का भरण पोषण किया करता था। लेकिन दोस्तों, घर में बहुत ज़्यादा गरीबी थी। इतनी गरीबी थी कि उसके पापा पूरा नहीं कर पा रहे थे। अब धीरे-धीरे इसी तरह से वक्त गुजरता है, किसी तरह से बच्चों की परवरिश करते हैं। लेकिन दोस्तों, जैसे जैसे राजू बड़ा होता है वो एक नंबर का निकम्मा हो जाता है। गांव के लफंगे लड़कों के साथ घूमना फिरना शुरू कर देता है, लफंगे लड़कों के साथ छेड़खानी करना वो शुरू कर देता है। अब इस सब चीज़ों से जो राजू का पिता था वो काफ़ी परेशान हो जाता है। अब आए दिन गांव के लोग आते थे उसके पापा से शिकायत करने के लिए कि आपका बेटा ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है, इसे संभाल के रखिए। दोस्तों, अब इन सब चीज़ों से परेशान होकर एक दिन राजू का पिता अपने एक दोस्त को फ़ोन करता है और फ़ोन करके कहता है कि यार, तुम तो ट्रक चलाते हो, अगर तुम्हारे पास कंडक्टर चाहिए तो तुम मुझे कहो क्योंकि मेरे बेटे को भेजना है। दोस्तों, जो उसका दोस्त है वो कहता है कि मेरे पास तो कंडक्टर अभी नहीं है, मैं अपने मालिक से बात करता हूँ, अगर वो कहेगा तो मैं तुम्हारे बेटे को बुला लूँगा। दोस्तों, इसी तरह से दो दिन का समय गुजर जाता है। अब दो दिन के बाद राजू के पिता का दोस्त फोन करता है और कहता है कि तुम्हारे बेटे को भेज दो। दोस्तों, अब उसके बाद से ही राजू कंडक्टरी करने लगता है ट्रक ड्राइवर के साथ। अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। अब राजू के काम को देखकर उसके घर में माता पिता भी बहुत खुश थे। लगभग दो सालों तक राजू कंडक्टर का काम करता है। दोस्तों, इसी तरह से धीरे धीरे राजू पूरी तरह से ड्राइविंग करना भी सीख जाता है। अब लगभग इसी तरह से तीन साल का वक्त गुजर जाता है। वो एक साल कम से कम ड्राइविंग भी करता है। अब धीरे धीरे उसकी उम्र भी काफ़ी हो जाती है, लगभग बीस से इक्कीस साल की उसकी उम्र हो जाती है।
दोस्तों, अब इसी बीच एक दिन राजू का पिता राजू से कहता है कि राजू बेटा देखो, मैं चाहता हूँ कि तुम सऊदी अरब चले जाओ। सऊदी अरब में जाकर तुम अगर ड्राइविंग का काम करते हो तो वहाँ पर बहुत पैसे मिलते हैं। तुम अपने ही दोस्त को देख लो, आज से दो साल पहले सऊदी अरब गया था और उसने इतने पैसे भेजा कि आज उसके मम्मी पापा इतना अच्छा घर बना लिए हैं, घर की ढलाई हो गई, इतना शानदार घर बना लिए हैं, उसकी बहनों की भी शादी हो गई। बेटा मैं भी चाहता हूँ कि तुम सऊदी अरब जाकर काम करो। अगर तुम वहाँ जाकर काम करते हो और मोटे पैसे भेजते हो तो देखो घर भी बनाना है और तुम्हारी छोटी बहन भी बड़ी हो रही है, उसकी भी शादी ब्याह करवानी है, क्योंकि कब तक हम ऐसे ही रहेंगे, सभी लोग अपना घर बार बना रहे हैं, कब तक हम ऐसे झोपड़ी में रहेंगे। दोस्तों, अब कहीं ना कहीं राजू को भी इस बात से शर्मिंदगी महसूस होती है और वही सोचने लगता है कि मेरे पापा सही कह रहे हैं। दोस्तों, उसके बाद राजू अपने पापा से कहता है कि ठीक है पापा, मैं सऊदी अरब जाने के लिए तैयार हूँ, बस आप मेरा पासपोर्ट और वीज़ा तैयार कीजिए। दोस्तों, अब जो राजू के पिता थे अपना एक खेत गिरवी रखते हैं। उस खेत को गिरवी रख के वो जाते हैं दलाल के पास, पहले राजू का पासपोर्ट बनवाते हैं। उसके बाद कुछ महीनों के बाद राजू का वीज़ा भी आ जाता है। दोस्तों, लगभग तीन से चार महीने के बाद अब जो राजू था वो सऊदी अरब के लिए निकल जाता है। दोस्तों, जब राजू सऊदी अरब जाता है तो राजू को एक शेख के घर में ड्राइविंग की नौकरी मिल जाती है। दोस्तों, जिस शेख के घर में राजू काम कर रहा था, दरअसल वो शेख तीन शादियां किया हुआ था। उस शेख की तीन बीवियां थी और वो तीनों बीवियों को अलग-अलग घर में रखा था और अलग-अलग जगहों में। दोस्तों, वो शेख जिस घर में राजू को ले जाता है, दरअसल वो शेख की छोटी बीवी थी। दोस्तों, जो शेख था उसका बहुत बड़ा बिजनेस था और वो अपने बिजनेस में इतना बिजी रहा करता था कि उसे वक्त नहीं मिलता था अपनी बीवियों को बाहर ले जाए, शॉपिंग वगैरह कराए। इसलिए तीनों बीवियों के पास वो एक ड्राइवर छोड़कर गया था और छोटी वाली बीवी के पास भी वो राजू को छोड़ देता है। दोस्तों, जो राजू था जब शेख की बीवी को पहली बार देखता है, उसी दिन से राजू की नीयत बिगड़ जाती है। राजू की नीयत शेख की बीवी के प्रति इतनी खराब हो जाती है कि वो हरदम उसके लिए गलत ही सोचा करता था। दोस्तों, अब राजू काम पे लग जाता है और इसी तरह से धीरे-धीरे वक्त गुजरने लगता है। दोस्तों, जो राजू की ड्राइविंग थी, उसकी ड्राइविंग से शेख की बीवी बहुत खुश होती है और कहती है कि राजू तुम तो बहुत अच्छी ड्राइविंग कर लेते हो, तुमने इतनी अच्छी ड्राइविंग कहाँ सीखी है। दोस्तों, उसके बाद राजू कहता है कि मैं बचपन से ही कंडक्टर करा करता था, उसके बाद से मैंने धीरे-धीरे ड्राइविंग करनी भी सीख ली। दोस्तों, इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। राजू को उसके घर में काम करते हुए लगभग एक साल का वक्त गुजर जाता है। दोस्तों, इन एक सालों में शेख और शेख की बीवी राजू से बहुत खुश होते हैं, क्योंकि दोस्तों जो राजू था वो बहुत ही अच्छा लड़का था। शेख और उसकी बीवी की हर बात को माना करता था। राजू सिर्फ वहां पर ड्राइविंग ही नहीं किया करता था, कभी शेख कोई काम कह देता तो उस काम को भी कर दिया करता था। और जो शेख की बीवी कभी कुछ कह देती कि ये सामान लेके आओ मार्केट से, मेरा ये काम कर दो, वो काम कर दो, वो हर काम कर दिया करता था।
दोस्तों, इस वजह से शेख राजू से बहुत खुश होता है और राजू को अपने फैमिली मेंबर की तरह रखने लगता है। अब राजू को अपने ही घर में एक कमरा दे देता है। जब वो नया नया आया था तो शेख उसे एक क्वार्टर दिया था घर से बाहर और वो उसी में रहा करता था। लेकिन दोस्तों, एक साल के बाद अब राजू को शेख अपने ही घर में अपने फैमिली मेंबर की तरह रखता है और उसे एक कमरा दे देता है। दोस्तों, उस कमरे में बहुत सारी फैसिलिटी थी, एसी था और भी बहुत तरह तरह की फैसिलिटी थी, मखमल का गद्दा था, उसी में वो ऐशो आराम की ज़िंदगी अब गुजारने लगता है। दोस्तों, और इसी बीच राजू अपने घर हर महीने पैसे भी भेजने लगा था। दोस्तों, उस पैसे से राजू का पिता अपना घर बनवा रहा था, वो भी आलीशान घर, जिसे गांव वाले देखकर भी दंग रह गए थे कि एक साल ही हुए हैं बेटी को गए हुए और इतना चेंज हो गया। दोस्तों, उधर राजू भी बहुत खुश था। इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजर रहा था और जो शेख की बीवी थी वो राजू का बहुत ख्याल रखती थी। जिस तरह से शेख की बीवी अपने शौहर का ख्याल रखती थी, उसी तरह से वो राजू का भी ख्याल रखती थी। उसके खाने पीने में किसी चीज़ की वो कोई कमी नहीं करती थी। दोस्तों, जो शेख की छोटी बीवी थी, शेख उसके पास 20 दिनों के बाद ही आया करता था। शेख की 3 शादियां हुई थी और वो तीनों बीवी के पास लगभग एक एक हफ्ते वक्त गुजारा करता था। उसका कहना था कि अगर तीनों बीवी के साथ ना रहूं तो फिर मेरी बीवियां कहीं और चली जाएगी और किसी और से शादी कर लेगी। बस यही सोचकर शेख अपनी तीनों बीवी को खुश करता था। दोस्तों, जो शेख था दरअसल वो अपनी पहली बीवी से बहुत प्यार करता था और उसको छोड़कर किसी और से शादी नहीं करना चाहता था। लेकिन दोस्तों, शेख की पहली बीवी के कहने पर ही शेख दूसरी शादी करता है, क्योंकि उसकी बीवी को बच्चे नहीं हो रहे थे। दोस्तों, शेख और शेख की बीवी काफी साल तक डॉक्टर से मिले, इलाज करवाया, बहुत सारा दवा वगैरह भी चला, लेकिन उन दोनों पर कोई असर नहीं हुआ। शेख की बीवी को कोई बच्चा ही नहीं हुआ। अब शेख की बड़ी बीवी के कहने पर ही वो दूसरी शादी करता है। लेकिन दोस्तों, दूसरी शादी को भी लगभग 2 से 3 साल का वक्त गुजर जाता है और दूसरी बीवी से भी शेख को कोई बच्चा नहीं होता है। अब दूसरी बीवी का भी इलाज करवाता है, लेकिन कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। दोस्तों, अब इसी तरह से शेख को तीसरी शादी करना पड़ता है। अब तीसरी शादी को भी लगभग 2 साल का वक्त गुजर जाता है, लेकिन तीसरी बीवी से भी शेख को बच्चा नहीं होता है। अब जब तीनों बीवी से बच्चा नहीं होता है तो शेख ठान लेता है कि अब वो शादी नहीं करेगा। अब तीनों बीवी की जिम्मेदारी उसके ऊपर थी, तीनों बीवी को खुश रखना था, तीनों बीवी की सारी जिम्मेदारियों को पूरा करना था। बस यही सोचकर शेख अपने काम में बिजी हो जाता है और अपने बिजनेस में ही वो मसरूफ रहने लगता है। दोस्तों, और यही वजह थी कि शेख अपनी तीनों बीवियों को इस तरह से खुश रखता था। महीने के एक हफ्ते अपनी बड़ी बीवी के साथ गुजारता था, तो दूसरे हफ्ते दूसरी बीवी के साथ, तो तीसरे हफ्ते तीसरी बीवी के साथ गुजारा करता था।
दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। अब शेख की बारी आ गई थी अपनी तीसरी बीवी के पास आकर एक हफ्ते रहने की। दोस्तों, अब उस दिन जब शेख आता है तो उसकी बीवी बहुत खुश होती है, अपने शौहर के लिए अच्छे अच्छे पकवान बनाती है। धीरे धीरे रात का वक्त हो जाता है। रात को सभी लोग खाना खाते हैं। जो शेख की बीवी थी राजू को भी खाना खाने के लिए देती है। सभी खाना खाने के बाद अब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। दोस्तों, अब धीरे धीरे रात का वक्त हो जाता है, आधी रात हो जाती है। दोस्तों, उसी दौरान शेख अपनी बीवी के साथ संबंध बना रहा था। अब जो उधर राजू था अपने कमरे में सो रहा था, लेकिन दोस्तों उसी वक्त उसे बहुत जोर से पानी प्यास लगती है। अब वो उठता है, चला जाता है किचन में पानी पीने के लिए। दोस्तों, जब राजू किचन में जा रहा था तो उसे उस कमरे से अजीबोगरीब आवाज़ सुनाई देती है। अब वो परेशान हो जाता है कि आखिर शेख के कमरे से इस तरह की आवाज़ क्यों आ रही है, आखिर वो लोग क्या कर रहे हैं। दोस्तों, अब राजू बेचैन हो जाता है और जानने की कोशिश करता है। अब राजू उस कमरे में झांकने की कोशिश करता है कि वो कहाँ से देखे। तभी राजू चला जाता है खिड़की के पास और जब खिड़की से झांक कर देखता है तो शेख अपनी बीवी के साथ संबंध बना रहा था। दोस्तों, यह नज़ारा देखकर राजू भी एकदम से बेचैन हो जाता है, वो भी एकदम बेकाबू हो जाता है। लेकिन दोस्तों, कुछ देर तक राजू वहां पर खड़ा होकर देखता है, उसके बाद किचन में जाता है, पानी पीता है। पानी पीने के बाद फिर से अपने कमरे में आकर लेट जाता है। लेकिन दोस्तों, उस रात राजू को नींद नहीं आ रही थी, वो बहुत बेचैन था, परेशान था। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे एक दो दिन का वक्त गुजर जाता है। जब एक दिन राजू देखता है कि उसकी मैडम फ्री है और अकेली ही बैठी हुई है। अब राजू जाता है अपनी मैडम के पास और अपनी मैडम से कहता है कि मैडम, आपके पति आपके शेख तो आपको बहुत खुश रखते होंगे। दोस्तों, जो मैडम थी वो कहती है कि क्या खुश रखेंगे, वो इस तरह से मेरे साथ संबंध बनाते हैं कि मेरा बहुत ही बुरा हाल हो जाता है, सुबह मैं चलने के लायक की भी नहीं होती हूँ। दोस्तों, अब उसी दौरान जो राजू था वो कहता है अपनी मैडम से कि मैडम, आप चाहो तो मैं भी वो मज़ा आपको दे सकता हूँ। दोस्तों, जब शेख की बीवी यह बात सुनती है तो वो कहती है कि इस बारे में तुम कभी सोचना भी मत, तुम यहाँ कमाने के लिए आए हो तो बस कमाने पे ध्यान दो। इन सब चीज़ों में अगर तुम पड़ोगे तो शेख तुम्हारा वो हाल करेगा कि तुम कभी सोच भी नहीं सकते। दोस्तों, जब राजू शेख की बीवी से यह बात सुनता है तो वो फिर बात को घुमा देता है और कहता है कि अरे मैडम, मैं तो आपके साथ मजाक कर रहा था, आप तो खामखा नाराज हो गई। उसके बाद राजू चला जाता है बाहर और जाकर गाड़ी में बैठ जाता है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे चार दिन का वक्त और गुजर जाता है। अब एक दिन शेख चला जाता है शहर किसी काम से। जब वो जाता है तो शाम का वक्त हो जाता है, वो घर ही नहीं लौटता है। अब आधी रात को शेख फोन करता है अपनी बीवी को और कहता है कि आज मैं घर नहीं आ पाऊंगा तो तुम सो जाओ, मैं कल सुबह ही घर आता हूँ। दोस्तों, जो शेख की बीवी थी वो अपने कमरे में चली जाती है और राजू से कहती है कि राजू, आज तुम्हारे मालिक घर पे नहीं है तो थोड़ा बाहर तुम ध्यान देना, एकदम गहरी नींद में मत सो जाना। दोस्तों, जो राजू था वो कहता है कि ठीक है मैडम, आप टेंशन मत लीजिए, मैं ऐसे ही सोऊंगा। दोस्तों, इसी तरह से धीरे धीरे आधी रात हो जाती है। अब आधी रात के वक्त जो राजू था मौका देखकर जाता है शेख की बीवी के कमरे में।
दोस्तों, जब अंदर जाता है तो राजू देखता है कि जो शेख की बीवी है नाइट ड्रेस पहनी हुई है और बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। बाल खुले हुए थे उसको, बेहद खूबसूरत और हसीन दिख रही थी। दोस्तों, अब उसी वक्त राजू शेख की बीवी के पास चला जाता है और उसके साथ छेड़खानी करने लगता है। दोस्तों, जो शेख की बीवी थी वो भी मना नहीं करती है और कहती है कि राजू, आज तुम्हारे पास मौका है, मेरा शौहर मेरे पास नहीं है, वो बाहर है और वो कल सुबह ही आएंगे। तुम मेरे साथ जो करना चाहो कर सकते हो, जितनी खुशी देना चाहो दे सकते हो, मैं कुछ नहीं करने वाली। दोस्तों, उसके बाद राजू अपनी मैडम के साथ संबंध बनाने लगता है और पूरी रात अपनी मैडम के साथ संबंध बनाता है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे सुबह का वक्त हो जाता है और शेख भी घर आ चुका था सुबह के वक्त। जब शेख देखता है अपनी बीवी को कि वो लंगड़ा कर चल रही है तो शेख अपनी बीवी से पूछता है कि अरे बेगम, तुम्हें क्या हुआ, तुम इस तरह से लंगड़ा कर क्यों चल रही हो? दोस्तों, जो शेख की बीवी थी वो कहती है कि दरअसल मैं सीढ़ियों से गिर गई थी और मेरे पैरों में चोट आई है, बस इसीलिए मैं लंगड़ा कर चल रही हूँ। दोस्तों, जो शेख था वो कहता है कि लाओ मैं बाम लगा देता हूँ। उसके बाद शेख अपनी बीवी की पैर को मालिश कर देता है और फिर उसकी बीवी चली जाती है किचन में नाश्ता बनाने के लिए। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे लगभग तीन महीने का वक्त गुजर जाता है। अब तीन महीने के बाद एक दिन अचानक से शेख की बीवी की तबीयत बहुत खराब हो जाती है। उसको इतनी तेज उल्टियां होने लगती है कि वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। दोस्तों, शेख बहुत परेशान हो जाता है और अपनी बीवी को लेकर तुरंत हॉस्पिटल जाता है। जब हॉस्पिटल जाता है, डॉक्टर चेकअप वगैरह करते हैं, दवा देते हैं। दोस्तों, उसके बाद डॉक्टर साहब कहते हैं कि मुबारक हो शेख साहब, आप बाप बनने वाले हैं। दोस्तों, जब यह बात शेख सुनता है तो वहां से वो खुशी से पागल हो जाता है। वो इतना चिल्लाने लगता है, इतना शोर मचाने लगता है कि जिसका कोई जवाब ही नहीं। अब हॉस्पिटल के सारे स्टाफ एकदम से दंग रह जाते हैं कि शेख साहब को क्या हो गया। दोस्तों, जब हॉस्पिटल के सारे स्टाफ को पता चलता है तो सभी लोग बहुत खुश होते हैं, क्योंकि वो शेख बहुत साल पहले ही वहां जा चुका था अपनी तीनों बीवियों को लेकर और उस हॉस्पिटल के सभी स्टाफ को पता था कि शेख की बीवियों को बच्चे नहीं हैं। दोस्तों, इस खबर को सुनकर हॉस्पिटल के सभी स्टाफ भी बहुत खुश होते हैं। दोस्तों, उसके बाद शेख अपनी बीवी को घर लेकर जाते हैं और अपनी बीवी से पूछते हैं कि बेगम, तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए, क्योंकि तुमने जो आज मुझे खुशी दी है ये खुशी किसी खजाने से कम नहीं है। दोस्तों, जो शेख की बीवी थी वो मुस्कुरा कर कहती है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप हमेशा मेरे साथ रहें। दोस्तों, उसके बाद शेख अपनी बीवी से पूछता है कि अरे बेगम, मुझे तुम एक बात बताओ कि ये चमत्कार हुआ कैसे? आखिर इतने सालों से तो कुछ नहीं हो रहा था और इसके वजह से मैंने तीन तीन शादियां भी की, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। आखिर अचानक से ये चमत्कार कैसे हो गया?
दोस्तों, उसके बाद शेख की बीवी थोड़ी घबरा जाती है और कहती है कि मैं आपको हकीकत बताने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप मुझसे वादा कीजिए कि आप मुझ पर गुस्सा नहीं करेंगे। दोस्तों, जो शेख था वो कहता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं कभी गुस्सा नहीं करूँगा और तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, बस तुम बताओ कि हकीकत क्या है। दोस्तों, उसके बाद शेख की बीवी बता देती है कि उसके और राजू के बीच में किस तरह का रिश्ता है, वो राजू के साथ किस तरह से संबंध बनाई थी और उसी का नतीजा है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है। दोस्तों, जब शेख यह बात सुनता है तो अपनी बीवी से कुछ नहीं कहता है और वो चुपचाप निकल जाता है बाहर और राजू के पास चला जाता है। दोस्तों, राजू के पास जाने के बाद शेख राजू को गले से लगा लेता है और बहुत खुश होता है और राजू से कहता है कि राजू, तुमने जो खुशी आज मुझे दी है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तुम बताओ कि तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें किस चीज़ की कमी है, कितने पैसे चाहिए, तुम बताओ। दोस्तों, जब यह बात सुनता है राजू तो वो भी दंग रह जाता है कि आखिर शेख ऐसा क्यों कह रहे हैं। दोस्तों, उसके बाद राजू कहता है कि साहब, मैंने आपको क्या खुशी दी है, मुझे कुछ समझ में नहीं आया। उसके बाद शेख कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरी बीवी आज माँ बनने वाली है और यह किसी खजाने से कम नहीं है, बताओ तुम्हें कितने पैसे चाहिए। दोस्तों, जब यह बात राजू सुनता है तो वो तो बहुत डर जाता है, लेकिन अंदर ही अंदर वो खुश भी हो रहा था क्योंकि शेख बहुत खुश था। दोस्तों, राजू कुछ नहीं कहता है, वो चुपचाप से बैठ जाता है। दोस्तों, अब उसी वक्त शेख अपने कमरे में चला जाता है। कमरे में जाने के बाद वो अपना तिजोरी खोलता है और तिजोरी में से एक करोड़ का बैग निकालता है और लाकर राजू के हाथों में थमा देता है और कहता है कि ये लो राजू, तुम्हारा इनाम है ये पूरे एक करोड़ रुपए, क्योंकि तुमने जो खुशी आज मुझे दी है वो किसी खजाने से तो कम है नहीं। दोस्तों, उसके बाद शेख अपनी बीवी के पास जाता है और अपनी बीवी से कहता है कि देखो बेगम, तुम्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है, तुमने जो भी किया बिल्कुल अच्छा किया। तुम्हारे पेट में किसका बच्चा पल रहा है ये मायने नहीं रखता है मेरे लिए, बस वो तुम्हारे कोख में पल रहा है और वो बच्चा जो भी होगा वो हमारा ही होगा, बस तुम खुश रहो। दोस्तों, उसके बाद शेख अपनी दोनों बीवियों को भी यह बात बताता है कि उसकी छोटी वाली बीवी माँ बनने वाली है। दोस्तों, यह खबर सुन के शेख की दोनों बीवी भी बहुत खुश होती है और उसी वक्त वो लोग अपने अपने घर से आती है वहाँ पर और आकर अपनी सौतन को वो लोग भी मुबारकबाद देती है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। शेख अपनी बीवी का बहुत ही अच्छे तरीके से ख्याल रखने लगता है। घर के कामकाज के लिए शेख और एक नौकर रख लेता है और अपनी बीवी को अच्छे से समझा देता है कि तुम्हें घर का अब एक भी काम नहीं करना है, जो भी काम होगा सब घर की नौकरानी कर लेगी, बस तुम आराम करो और अपना ख्याल रखो। दोस्तों, इसी तरह से धीरे धीरे नौ महीने का वक्त गुजर जाता है। अब नौ महीने के बाद एक दिन अचानक से शेख के बीवी के पेट में दर्द उठता है, वो भी डिलीवरी का। दोस्तों, अब तुरंत शेख अपनी बीवी को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है। हॉस्पिटल में आधे घंटे एडमिट होने के बाद शेख की बीवी एक बेटे को जन्म देती है।
दोस्तों, उस बेटे के जन्म के बाद से शेख के परिवार में खुशियों का माहौल छा जाता है। शेख बहुत खुश होता है और यह खुशखबरी अपने पूरे रिश्तेदार, खानदान और दोस्तों के साथ शेयर करता है। दोस्तों, सभी लोग शेख को मुबारकबाद देते हैं। अब दो तीन दिन गुजरने के बाद शेख अपनी बीवी को लेकर घर जाता है हॉस्पिटल से। दोस्तों, उसके बाद शेख एक फाइव स्टार होटल में बहुत बड़ी पार्टी रखता है और उस पार्टी में शहर के जाने माने हस्ती बड़े बड़े बिजनेसमैन को शेख इनवाइट करता है और बहुत ही धूमधाम से पार्टी करता है। दोस्तों, पार्टी करने के बाद अब सभी लोग अपने अपने घर चले जाते हैं। शेख भी अपने परिवार के साथ बिजी हो जाता है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे लगभग एक महीने का वक्त गुजर जाता है। अब एक दिन अचानक से शेख अपने ड्राइवर राजू को अपने कमरे में बुलाता है और कहता है कि राजू, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है। दोस्तों, राजू कहता है कि जी साहब बोलिए, क्या बात है। उसके बाद शेख कहता है कि देखो राजू, तुम्हारी वजह से मेरे घर में आज इतनी बड़ी खुशियाँ आई है, इसके लिए मैं तुम्हारा सदा आभारी रहूँगा। लेकिन राजू देखो, यह बात हम तीनों के बीच में है, मैं, तुम और मेरी बीवी ही जानती है कि यह बच्चा किसका है और मैं ये कभी नहीं चाहता कि इस बारे में किसी चौथे को पता चले या फिर किसी और को भी पता चले। इससे अच्छा बेहतर यही है कि तुम यहाँ से चले जाओ अपने घर। मैं नहीं चाहता कि गलती से भी तुम्हारे मुंह से यह बात किसी के सामने निकले कि ये जो बच्चा है शेख के घर में वो मेरा है। दोस्तों, शेख की बातों को सुनने के बाद राजू कहता है कि जी साहब, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करने को तैयार हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने घर इंडिया लौट जाऊँ तो ठीक है, मैं अपने घर इंडिया चला जाता हूँ। दोस्तों, उसके बाद शेख राजू का टिकट करवाता है। राजू सीधा टिकट लेता है और एयरपोर्ट चला जाता है। एयरपोर्ट से फ्लाइट पकड़कर और वो एक करोड़ रुपए लेकर सीधे अपने घर इंडिया चला आता है। दोस्तों, जब राजू अपने घर आता है तो उसके माँ बाप बहुत खुश होते हैं और इतने सारे धनराशि, इतने सारे पैसे लेकर आता है तो उसके माँ बाप तो फूले नहीं समा रहे थे। लगभग दो तीन महीने के अंदर ही राजू अपने घर को पूरी तरह से खड़ा कर देता है और इतना शानदार घर रेडी करता है कि गांव वाले देखते ही रह जाते हैं। अब जो राजू था दोबारा कभी सऊदी अरब नहीं जाता है, अपने लिए एक गाड़ी खरीदता है और अपने ही गाँव में रहकर वो काम करने लगता है। तो दोस्तों, ये रही पूरी कहानी आप लोगों के सामने। इस कहानी के ऊपर आप लोगों की क्या राय है, अपने अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का मकसद किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, बल्कि आप लोगों का मनोरंजन करना है। दोस्तों, मेरे पिछले वीडियोस में जितने भी लोग कमेंट किए हैं उनके नाम कुछ इस प्रकार से हैं। विकास मुर्मू बालासोर उड़ीसा से, महेंद्र उड़ीसा से, मास्टर शरीफ नगीना टेलर वजीराबाद दिल्ली से, अबू सैफ अंसारी आयूब अंसारी उत्तर प्रदेश से, श्याम प्रकाश कुशवाहा पत्नी सुमन कुशवाहा इटावा उत्तर प्रदेश से, मोहम्मद जावेद अलीगढ़ से, हसीबुल अंसारी दुबई से, मुकेश कुमार रजक कोटला नई दिल्ली से, आसिफ खान सिसबा से, अभय सिन्हा हैदराबाद से, बादशाह भाई महाराष्ट्र से, राज कोलकाता से, अतीकुर शेख असम से, कमल चौधरी बाजवा सिद्धार्थ नगर उत्तर प्रदेश से, असलम साद गोपालगंज बिहार से, मोहम्मद यासीन लाहौर पाकिस्तान से, तमीज आलम, मुर्शीद आलम, तहसीन और तंजीम फारबिसगंज अररिया बिहार से, बलराम चौधरी बाड़मेर राजस्थान से। दोस्तों, अगर आप लोग भी अपना नाम मेरी वीडियोस में सुनना चाहते हैं तो अपना नाम और अपने राज्य का नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ताकि मैं अपनी अगली वीडियो में आप सभी का नाम ले सकूं। दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।